अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करके आल पर जरूब सेलेक्ट कर लीजे ताकि जितनी वी वीडियो जमें अपलोड करूँ आप लोग तर नॉटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंचाए आज के द ोडिफिकेशन प्रेट सब्सक्राइब की रिटन्स ओल्मॉस्ट पैसा आपका कीन गुना कर चुका यानि कि अगर आपकी एक लाग की इन्वेस्टिमेंट की तो उसको ओल्मॉस्ट दो लाग एकतर हजार रुपे आज की डेट में यह सो बना कर दे चुका है छे महीने के अंगर एक साल की बात करें तो एक सो उननचा से स्टॉक ने करेक्शन दिखाई और अब जाके एक पॉजिटिव माहूल स्टॉक में क्रेट हुआ है मार्केट कैप यहां पे ओल्मॉस्ट सोला सो करूर के आसपास का देखने को मिल रहा जग कि स्टॉक का 52 वीक हाई ओल्मॉस्ट 78 रुबेका है आज की क्लोजिंग 73 के र वॉल्यूम आज की दिन में एनस्सी प्लस ब्यस्सी का वॉल्यूम देखने को मिला है और आज ही के दिन में वैस्कॉन इंजिनिर्स को एक बड़ा ओर्डर मिलता नजर आ रहा है वैस्कॉन इंजिनिर्स बैक्स टूर 62.2 क्रोजेक्ट टू बिल्ड गॉर्मेंट मेडिकल तरफ से बनाया जाएगा वैस्कॉन इंजिनिर्स की अगर हम बात करें कि एक साल की ओरू लिटन्स जहां पे 153 परसंट की हैं क्योंकि निफ्टी ने 12 परसंट बना कर दिये पी जो है बिलो इंडस्ट्री देखने को मिल रहा है ओपेटिंग रिवेन्यू जो रहा 204 क्रोड क्या सबसका रहा था नेट प्रॉपिट कोटरली 11.9 क्रोड क्या सबसका मार्केट कैप 1600 क्रोड प्राइस तो बुक वेली 1.7 और साथ ही साथ में अगर बात करें वन इयर बैटा ओलमस्ट 1.35 के राउंड देखने को मिल रहा है वैसको ने इंजिए अगर हम पर्फॉमेंस ए देखें तो 2% के आसपास के एक दिन के रिटन्स है मंत प्राइस देखें तो ओलमस्ट 26% कोटरली रिटन्स देखें तो 73% और 52 प्राइस देखें तो एक साल में 165% के आसपास के रिटन्स बना कर दे चुकी है कोटल कोटरली रिवन्यू देखें तो आपको यहां पर देखें को मिलेगा कि 2023 के अंदर यानि कि जुन 2023 में 208 प्रोड का रिवन्यू था और प्राफिट की बात पर तो 14.5 प्रोड था जो कि कहीं न कहीं एरली बेसिस पर थोड़ा सा डेक्लाइन जरूर हुआ है लेकिन को बीडिन को सीखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्रिप्शिन बच में आप अप लोग को मेरे टेलिग्राम घ्रूम करने को मिल जायेगा जिस पर में डेली एक से दो डेमोगल देता ओं इस एक से दो डेमोगल से आप प्रॉफिट क्लस लर्ने दोनों ही कर सकते हैं और टेल quarterly revenue 1.61% तक increase, annual net profit 122% तक increase, quarterly net profit 12% तक year on a basis पे increase हुआ है, stock price का अगर देखे तो 168.22% outperform its sector by 116.23% in the last year, price to earning ratio 16.23 देखने को मिल रहा है, debt to equity ratio 0.15 जो कि less than 1 देखने को मिल रहा है, return on equity, last financial year की 10% है, जो की normal range of 10% to 20% में देखने को मिल रही है, negative चीजें यहां पर बिल्कुल भी नहीं देखने को मिल रहे है, company के regarding अगर बात करें delivery volume की तो 4.9 million के आसपास का जो है delivery रहा है, आज के दिन में 33.8 million का जो total volume रहा है आज के दिन में और कहीने पर मोटर्स की जो holding है, वो भी इस company के अंदर अच्छी खासी देखने को मिल रही है और उसकी बावजूद जो है stock के अंदर कहीने कहीन आने वाले समय में एक बड़ा उचाल बनता हुआ देखने को मिल सकता है